वेल्कम स्ट्रेंड्स आज हम पढ़ते हैं फंक्शनल एनलिसिस की यूनिट थर्ड कन्वर्जेंस एंड कंटिनियस फंक्शन इस से पहले हमने यूनिट फर्स्ट को पढ़ा जिसमें हमने मिट्र के स्पेस और ओपन सेट एंड क्लोस सेट के बारे में अध्यन किया था अब हम मिट्रिक स्पेस की सिक्वेंस और उनके कन्वर्जेंस के बारे में अध्यन करेंगे तो हमारी यूनिट थर्ड है कन्वर्जेंस एंड कंटिनियस फंक्शन इसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं सिक्वेंस सिक्वेंस को हमने भी एसी पार्ट फर्स्ट में थियोरी ओफ कन्वर्जेंस की बुक में बढ़ा था अब सिक्वेंस को हम किसी मिट्रिक स्पेस के अंदर पढ़ेंगे तो सिक्वेंस की डेफिनेशन में कि किसी मिट्रिक स्पेस की सिक्वेंस क्या होती है उसकी डेफिनेशन में हम देखते हैं जो हमारे पास में सिक्वेंस होती थी रियल सिक्वेंस वह होती थी एक फंक्शन फ्रम नेच्वरल नंबर टू रियल नंबर उसे हम रियल सिक्वेंस कहते थे यहां पर हमारे पास में मिट्रिक स्पेस दिया हुआ है एकस देन हमारे पास में कोई भी फंक्शन स्ट फनेच्वरल नंबर यह सैट फ पोजिटिव इंटीजर्स तो एकस इस काल्डे सिक्वेंस in मिट्रिक स्पेस एकस कहलाती है इफ X is a sequence in capital X the image XN of small n belongs to natural number is usually denoted by XN the sequence X is denoted by symbol XN और XN या तुम मजले को इस तक में लिखते हैं या फिर हम इसको arrow के निशान के अंदर लिखते हैं and it's written as X1 X2 dot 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 XN और X1 X2 and so on XN तो हमारे पास में किसी भी sequence की image को XN से बताते हैं और किसी भी sequence को मजले को इस तक XN में लिखते हैं और उसको हम पढ़ते हैं X1 से लिखे XN तक the image XN of N is called the Nth term of the sequence जो XN होती है उसे हम sequence की Nth term कहते हैं note that the term of a sequence need not to be distinct यहां पर यह बात देखने की है कि sequence की जो infinite भी हो सकती है जैसे की हमारे पास में एक sequence है minus 1 raised to the power N इसके अंदर जो sequence की जो range होगी वो होगी 1 और minus 1 जो की finite है जबकि sequence के अंदर जो elements हैं जो sequence के अंदर जो terms हैं वो infinite होती है तो range set of a sequence में भी finite और infinite हो सकती है जैसे की next example में हमारे पास है n upon n plus 1 इसकी जो range है वो infinite set होगी क्योंकि हमें infinite numbers of terms मिलेंगी इसके आगे किसी भी sequence की सब सिक्वेंस क्या होती है कि लेट xn be a sequence in a metric space HD and let sequence n के भी strictly increasing sequence in capital N then xn k is called a sub sequence of xn जो n के है वो strictly increasing sequence sequence है n के अंदर यानि हमारे पास में कुछ numbers है जो increasing sequence में है तो उनकी कुछ terms को हम sequence xn की sub sequence कहते हैं जैसे example में दिया हुआ है sequence है 1,1 by 3,1 by 5 and so on यह एक sub sequence होगी किसी sequence 1,1 by 2,1 by 3,1 by 4 की यह increasing order में है सो यह sub sequence कहलाएगी sequence जो दी हुए उसकी अब कोई भी sequence convergent कब होती है यह चीज़ भी हमने पहले क्लासों में पढ़ी है अब बापस हम इसको metric space में पढ़ते हैं metric space में हमने open sphere, closed sphere, neighborhood, interior point, exterior point, isolated point, limit point और कई सारी चीज़ों को पढ़ा यह चीज़े हमने पहले भी पढ़ी थी लेकिन पहले हमने real numbers में पढ़ी थी यहां पर हम metric space में पढ़ रहे हैं तो उनी को लेकर के यहां पर हम convergence sequence की definition देंगे इसकी definition में let xd be a metric space, a sequence xn in x is set to converge to a point x in capital X, if for each epsilon greater than 0, there exist n0 belongs to n such that n is greater than equal to n0 implies d of xn, x is less than epsilon. अर्थार्थ माना हमारे पास में कोई metric space है xd, तब कोई भी sequence xn, x के किसी बिंदू small x को converge करेगी, यदि प्रत्यक epsilon greater than 0 के लिए एक ऐसा n0 belongs to n विदुमान हो कि n0 से बड़े n के लिए d of xn, x epsilon से छोटा इसको हम इस प्रकार भी कह सकते हैं कि for each open sphere as epsilon x with center at x, there exist n0 belongs to n such that xn belongs to open sphere as epsilon x. for all n is greater than equal to n0. अर्थार्थ, for each open sphere, यनि प्रतेक विवरत गोले के लिए, जिसका center x है, एक ऐसा n0 विदुमान हो, कि इस open sphere में, विवरत गोले में, xn विदुमान हो. प्रतेक n0 से बढ़े, यह बराबर n के लिए. और इसको, we usually symbolize this by writing xn tends to x, इसको इस पर कार लिखते हैं, xn तीर का निशान और x, यनि जो sequence xn है, वो x की तरफ converge हो रही है. जो x है, उसको हम sequence की limit कहते हैं, और इसको हम निमन प्रकार लिखते हैं. sequence के बाद में, कोशी sequence, एक विशेश परकार की sequence होती है, जो कुछ special conditions को satisfy करती है, कोशी sequence कहलाती है. तो इसकी definition में, जो के दुमान हो, प्रतेक एफसलोन के लिए, कि n0 से बड़े m और n के लिए, d of xn, xn is less than epsilon हो. Now, complete metric space, a metric space xd is said to be complete if each कोशी sequence in x is convergent in x. कोई भी metric space xd, complete metric space कहलाता है, यदि x की प्रतेक कोशी sequence, x के अंदर convergent हो. ये हमारे पास में कुछ परिभाशा ही थी, sequence, sub-sequence, convergent sequence, कोशी sequence, और complete metric space को. इसके आगे हम कुछ theorems को पढ़ेंगे, तो next theorem में हम देखते हैं. theorem का statement है, कि any sequence in metric space converge to a unique point. कोई भी sequence किसे metric space में converge करती है, एक unique point को, यानि अद्वीतिय बिन्दू को. इसको प्रूफ करने के लिए हम मानके चलते हैं, कि let xn be a sequence in a metric space xd, such that xn tends to x and xn tends to x dash. हमने माना कि जो xn है, वह x को भी converge कर रहा है, और xn x dash को भी converge कर रहा है. तो यहाँ पर हम ये प्रूफ करेंगे कि x और x dash दोनों equal है. Now, to prove that x is equal to x dash, so for this हमने माना कि ये दोनों equal नहीं है. Let if possible, x does not equal to x dash. जब दोनों बराबर नहीं है, then their distances in a d of x, x dash is equal to some numbers. numbers या हमने इसको नाम दिये 3R, कि d of x, x dash is equal to 3R, then जो open sphere है, जिसकी radius r है और center x और x dash है, उन दोनों का intersection, that is sr x intersection sr x dash, वो phi होगा, because xn x को converge कर रही है और xn x dash को converge कर रही है. So, जब इनका intersection phi है, now for any r is greater than 0, there exists n 0, n 0 dash belongs to n, such that कि किसी n 0 से बड़े n के लिए xn sr x में होगा, और किसी n 0 dash से बड़े n के लिए xn sr x dash में विद्दमान होगा. तो यहाँ पर हमने दो integers, हमारे पास में इस प्रकार है n 0 और n 0 dash, जिसके लिए xn इन दोनों गोलों में विद्दमान होगा. Now, अब हमने n 0 और n 0 dash, इन दोनों में जो maximum है, उसके बराबर, उसको हमने k0 से denote किया है, k0 mana. Then, k0 से बड़े n के लिए जो xn है, वो sr x में भी होगी और sr x dash में भी होगी. It means, जो xn है, वो बिलॉंग करेगी sr x और sr x dash के intersection में. अर्थार, जो sr x है और sr x dash है, उसका intersection 5 नहीं है. जो की गलत है, वो इसलिए, क्योंकि हम यह मान के चले हैं, कि x और x dash दोनों बराबर नहीं है, तो इनका intersection 5 होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर हम यह पाते हैं, कि sr x और sr x dash इनका intersection 5 है, अर्थार, which is a contradiction, यह एक बिरोदा भास आ गया. So, our assumption that x does not equal to x dash is wrong. Hence, x is equal to x dash. तो इस प्रकार कोई भी sequence है किसी metric space में, वो किसी unique point को ही converge करेगी है. Now, next theorem, let xd be a metric space. If xn and yn are sequenced in x such that xn tends to x and yn tends to y, then show that d of xn, yn tends to d of x, y. अगर हमारे पास में कोई metric space है, और दो sequence metric space x में इस प्रकार है, कि xn x को converge करे, yn y को converge करे, then, हमें यह शो करना है कि d of xn, yn converge करेगी d of xn, d of x, y. इसके proof में, चुकि हमें दिया हुआ है, xn x को converge करती है, yn y को converge करती है, so, why definition of convergence, हम लिख सकते हैं कि for epsilon greater than 0, n0 और m0 इस प्रकार में दुमान होंगे, कि n0 से बड़े n के लिए d of xn, x is less than epsilon y2, यहाँ epsilon की जगे, हमने epsilon by 2 लिया हुआ है, हम epsilon dash भी ले सकते हैं, epsilon भी ले सकते हैं, तो यहाँ पर हमने epsilon by 2 लिया है, और इसी प्रकार for every n is greater than equal to m0 के लिए d of yn, y is less than epsilon by 2, now, अब हमने n0 और m0 में से जो maximum है, उसको k0 के बराबर माना है, then, d of xn, x is less than epsilon by 2, and d of yn, y is less than epsilon by 2, for all n is greater than equal to k0, यानि k0 से बड़े n के लिए यह दोनों conditions satisfy होगी, now, अब हमें प्रूफ करना है, कि जो d of xn, yn हो converge करता है, d of x, y, तो इसके लिए हम प्रूफ करते हैं, कि modulus of d of xn, yn minus d of x, y is less than epsilon, तो हम LHS में लेके चलते हैं, कि modulus of d of xn, yn minus d of x, y, इसको हमने लिया, तो इसमें हमने d of xn, y जोड़ा और सब्स्ट्रक्ट किया, तो हमारे पास में आया हो, equal to d of xn, yn minus d of xn, y plus d of xn, y and minus d of x, y. Now, by triangle inequality, we have, हम triangle inequality से इसको लिख सकते हैं, is less than equal to d of xn, yn minus d of xn, y plus d of xn, y minus d of x, y equal to d of yn, xn minus d y, xn by the property of matrix space symmetric होता है, so we can write plus d of xn, y minus d of x, y. So, हमारे पास में मिलता है, d of yn, y and plus d of xn, x. So, जो हमारे पास में starting में हमने लिखा, चुकि x and x को converge करता है, y and y को converge करता है, So, बोथ हाल is less than epsilon by 2. So, हमने इनकी values यहाँ पर पुट किये, d of yn, y किये और d of xn, x किये, less than epsilon by 2 plus epsilon by 2 is equal to epsilon. So, हमारे पास में पास में राप्ट होता है कि, modulus of d of xn, yn minus d of x, y is less than epsilon for every n is greater than equal to k0 और by this definition, we write that कि d of xn, yn tends to d of x, y. That is, कि जो हमारे पास में d of xn, yn है, यह converge करेगी d of x, y को. तो यह theorem हमारे पास यहाँ प्रूफ थी. नेक्स्ट क्लास में हम इसकी नेक्स्ट और important theorems के बारे में discuss करेंगे. और मैंने आज आज आपको जो last पढ़ाया था close set and open set उसका assignment भी दिया है. उसको आप कीजिए. इसी के साथ thank you.